हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको linear search का program लिखके बताने जा रहा हूँ तो मैंने last वीडियों बताया थेगी insertion sort का code कैसे लिखते हैं उस्ती language में तो सब्सक्राइब इस code को डेट करते हैं तो यहाँ पर linear search के लिए सबसे पहले मुझे integer variable चाहिए इंट पहला है i उसके बाद n उसके बाद loc और यहाँ पर फिर a double r तो a double r जिसका मैं size दे रहा हूँ 25 तो यहाँ पर 25 elements of element आल सकते हैं उसके बाद यहाँ पर printer function लिखने जा रहे है और यहाँ पर double code रिंट कराएंगे यहाँ पर enter the number फिर यहाँ पर scanner function लिख रहे है तो यहाँ पर %d और उसके बाद %m फिर यहाँ पर printer function फिर रिख रहे है printer और यहाँ पर enter the array element और इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर फॉर्ड लिखने जा रहे हैं for i equal to 0 i less than n i plus plus फिर यहाँ पर scanner function और यहाँ पर %d और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर फिर से printer function और यहाँ पर enter the number to search prossearch यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर से अब यहां पर फॉल्ड उप सुरू कर रहे है पर आई का वाल यहां पर जिरो से सुरू होगा कंडिशन है आई रेस्ट थे हैं फिर आई ब्लस ब्लस फिर यहां पर इफ एड़ डबल आर और आई दोल रॉल अबने के वाल टु लोज्ट अबरी कंडिशन कर रहे यहां पर इंटर फंट्र अर दिख रहे है यहां पर पर संट भी है % at location % d plus n और यहां पे loc i plus 1 और यहां पे break statement हम यहां पे break और यहां पे if condition उसके if i double equal to m अगर यह condition सही रहा यहां पे printer function लिखना है printer % not in the array और यहां पे loc का value निट करेंगे तो यह है code linear search का अचरी इस code को execute करके देख रहे हैं कि सबसे पहले कोई error नहीं है तो यहां पे enter the number तो यहां पे enter करें 8 उसके बाद यहां पे 8 करने के बाद 8 हाप को element error में डालना पेड़ेगा तो search बाद में 12 तो उसके आप 9 उसके 67, 54, 77, 34, 32 और यहां पे 12 यह दिखें यहां पे यह 5 और यह 3 8 total element के इतना है यह में 8 आप किसी भी number को search कर सकते हैं चलिए 34 इंटर करते हैं यहां पे और इंटर करते हैं यहां पे तो दिए दिखें 34 is present at location 6 दिखें 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह output आ रहा है चलिए इस बार हम इंटर कर रहा है इंटर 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 नमबर 4 चार element array में डाल रहा है 3, 7, अचलिए 37 हो गया यहां पे 7, 6, 4 यहां पे इस बार हम सर्च कर रहा है 4 यह दिखें 4 is present at location 4 यहां पुटा रहा है चलिए एक बार फिर से execute करते है यहां पे इस बार हम दिए 6 यहां पे 6 element देर है 5 8 67 554 88 और यहां पे 89 यहां पे enter the number कितना कि है enter the numbers तो यहां पे 6 कि है यहां पे 6 element है यह 3 यहां पे हम इस बार 99 99 अरे में नहीं है तो इसको सर्च करेंगे तो क्या output आएगा यहां पे output आए 99 99 अरे में नहीं है तो यह है linear search program इस language में अब मैं इस program को try and करके आपको दिखाने जारहा हूँ तो इस program को और debug कीजिए सबसे पहले control या main function पे आएगा उसके अदर जाएगा यहां पे मैंने 4 integer variable यह पहला है i उसके बाद दूसरा है and इसके बाद loc पे यहां पे आप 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 25 आप 25 आप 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 यहां पे 3 यह 4 इसके बाद आप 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 24 आप आप 2 आप तियो रिसीब करएगा 801 2 % पे नया वालू यहापट हम इंकर कर एं 30 उसके यहाँ के वाल यहाँ न मेला 2.5 पे सहीया 10 • 5 पे Cum 14 24 उसके आई केमल यहां पर 5 हो चिकर रहे हो 5 less than 5 जोगी condition सही नहीं है तो अंदर ना जोगी control यहां पर फिर यहां प्रिंटर फंक्शन है जो कुछ भी double code के अंतर है वो output is screen पर display होगा और यहां पर scanner function है percent ही क्योंकि LOC क्या है तो यहां पर जो कुछ भी इंटर करेंगे वो LOC receive करेंगे तो दिखिए हम यहां पर 13 इंटर करा लें ठीक है 13 को सर्च करें कोई element को आप सर्च कर सकते हैं तो यहां पर for loop में control आएगा तो यहां पर i का value 0 से शुरू हो चिकर रहे हो 0 less than five जोगे condition सही है तो यहां पर 80% double equals to lock तो 0 पर 9 है लोक का value 24 है तो यह condition सही नहीं है तो यह अंदर नाज़ोगे control आएगा i का value पर increase कर आए का value 1 चिक करेंगे 1 less than 5 जोगे condition सही है तो यहां पर 1 person double equals to lock तो 1 person पर 24 है लॉक का वैलू 13 है जोकि equal नहीं है तो अगे यह ऊपर जाएगा I के वैलू के increase करें आउक का यहाँ पर 2 चेक करेंगा 2 less than 5 जोके conditions नहीं है यहाँ पर 2 less than 5 जोके conditions पर है यहाँ पर if it were 2 double equal to lock बड़े से लॉक टो बैसे ली 30 है यहाँ लॉक का वैलू 35 है तो condition जोगी एक वाल है, तो यहाँ पर print करेंगे, print function %d, %d यह %d अलो से के लिए है, ठीक है, तो yellows का value क्या है, 13, तो यहाँ पर 13 is percent at location i plus one, तो i का value क्या है two plus one, three, तो यह output आगा 13 is percent at allocation, इस तो यह पर सरेंड ही आई प्लस के लिए उसके प्रेकर स्टेटमेंट है यहां पर बिगैक एस्ट क्या करता है जोबी कर्वेलगा अइक्ज गैंट स्बाइक मतलब है तो इस फॉल लूप को यह खतम करेता है, खतम हो जाने के बाद यहां, यहां पर चिक करेगा, यह फॉर्ट लूप का यहां पर है, यहां से, इसको फॉर्ट लूप का यहां से यहां तक है, यहां पर चिक करेगा, यहां पर चिक करेगा, यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां अगर माल लिए कि हम यहाँ पे इंटर करते हैं, एलोच का वैलू 23, तो यह क्या होगा, 23 जो कि अरे में नहीं है, तो चिर्क करेंगा 1 by 1, तो यहाँ पे जब चिर्क करेंगा 2, तो 2 में क्या है, 8 वार 2 दबली कर टू 23, 23 लोकेशन में, जो कि इक्वल नहीं है, तो यह अंदर यहाँ पे यहाँ पे क्या है, तो यह अरे क्या होगा, यहाँ पे, इंडेक्स 5 से लेकर, और 24 तक हुए, नक क्या होगा, यहाँ यहाँ पे क्या होगा,Guya 24 तक जेगा, अब यहाँ पे क्या होगा, की 24 तक जाएगा अब i का value यहां पर क्या होगा 8 और i तो i का value क्या है यहां पर 4 है 4 पर पर क्या है 24 है और अधरसी का value क्या है 23 तो दोनों equal नहीं है तो उपर जाके i का value के increase करेगा और i का value जब 5 होगा चेकर है 5 जो यह condition सही नहीं है तो यह वादव से बाहर आके यहां पर control यहां पर यहां पर यहां पर I का value 5 और i का value 5 है तो अगर यह condition सही है तो यह पर सेंटी क्या है LOC के लिए तो यहां पर 23 not in the array और slash in उसके अधर करसर 9 पर चला गए तो यह है array का तो यह है driver method इस program का तो इस पर मैंने n का value यहां पर enter किया इनका value मैंने enter किया है 5 दुसरे बार आप इनका value इंटर किये 8 अगर 8 किजिगा तो 8 element आपको element डालना परेगा और 8 element डालने के बाद अगर कोई element सर्च करना है तो इस तरह से search हो तो यह linear search program जो कि C program में है तो मैं आपसर करता हूँ कि आपको यह steps और try and समझ में आ गया होगा अगर कोई problem है समझने में तो comment किजिए ज़र reply करोंगा तो आज की video में इतना ही मिलते हैं new topic के साथ नहीं थेंक्यू